पहला क्वेश्चन आपके सामने ये लीजिए, ये आपके हैं जूलॉजी, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये बताएं, एगार एगार प्राप्त होता है किसमें?
मैं तो दो चार सही कर रही हूँ।
शैवाल में, ब्रायोफाइटा में, आवृत बीजिका में, टेरिडोफाइटा में। बताएं। पहला क्वेश्चन आपके सामने आ गया क्या? सभी चल गया है वीडियो तो थोड़ा सा कमेंट कर देना कि एगार एगार किसमें प्राप्त होता है, बताएं। क्या बात है, नहीं चल रहा है क्या? चल तो रहा, चल गया चल गया, एक दो मिनट हो। लो वीडियो चला के दो मैडम। हाँ, good evening good evening good evening सभी दोस्तों को। पहले क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही जवाब। एक दो मिनट में भी चालू कर लेता हूँ इसको, और आप आराम से, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बिल्कुल सही, शैवाल में, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है आप सभी का। वो बंद कर दे ऊपर का और नीचे के कमेंट देख ले। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये लीजिए, वोल्कमेस केनाल किसमें पाया जाता है? वोल्कमेस केनाल पाए जाते हैं किसमें पाए जाते हैं? आपके चार ऑप्शन है, बताएं किसमें पाए जाते हैं? उपस्थिति में, यकृत में, अस्थि में या आंतरिक कर्ण में? बताएं मेरे दोस्त। नमस्ते आप सभी को, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी दोस्तों का। और बताना है वोल्कमेस केनाल किसमें पाए जाते हैं? उपस्थिति में, यकृत में, अस्थित में, आंतरिक कर्ण में। गुड इवनिंग सभी दोस्तों को। तो ये पाए जाते हैं ऑप्शन नंबर सी कई में, और ये आपके 2016 का पेपर है। किसका? 2016, ठीक है। मॉर्निंग वाली क्लास नहीं आई थी, ओके छोटे राजा परमार, अब नहीं, अब आएगी अब आएगी। तीसरा क्वेश्चन आपके सामने, हाँ आज थोड़ा व्यस्त थे हम इसलिए। तीसरा क्वेश्चन, भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? बताएं, भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? इंदिरा गांधी, सुंदरलाल बहुगुणा, एम एस स्वामीनाथन, इनमें से कोई नहीं। बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कर सकते हैं और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा। पेपर कौन से ईयर का? ये है 2016 का, 2016 का है, ठीक है। बताएं बी और सी वाह यार, एम एस स्वामीनाथन बिल्कुल सही, हरित क्रांति के जनक है एम एस स्वामीनाथन। अगला बताना है, ये लो, निम्न में से किसमें पुनरुद्ध की क्षमता सर्वाधिक होती है? एक बार और मैं आपको बता देता हूँ, ये पेपर है ना, ये लो, ये पेपर भी देख लेना आराम से आप, और वीडियो थोड़ा सा शेयर कर देना अपने दोस्तों में। ये कौन से ईयर का, ये ये G N S T P N S T उन्नीस जन जून 2016 का पेपर देख लो आपके सामने, ठीक है। ये लो, ये लिखा हुआ है आपके gnst और pnst, ये आपकी फिजिक्स है और अपन कर रहे हैं आज जूलॉजी, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन आज अपन करेंगे यहाँ पर। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कर सकते हैं। अ, ये आपकी आ गई कौन सी, ये लो, ये आपका तीसरा क्वेश्चन आपके सामने, ये हो गया, दो क्वेश्चन हो गए जूलॉजी के, तीसरा हो गया और चौथा बताना है। ये बता इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? पुनरुद्भव की क्षमता सर्वाधिक होती है किसमें? अमीबा में, ओबेलिया में, प्लेनेरिया में, एस्केरिस में, किसमें होती हैं भाई बताएं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और जो पहली बार क्लास देख रहे हैं, अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसकी पीडीएफ मैं आपको शेयर कर दूंगा, ठीक है। ए आंसर बता रहे हैं, बी आंसर बता रहे हैं, इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी प्लेनेरिया। किसमें है? प्लेनेरिया, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, सी। ये लीजिए अगला, जलीय प्रदूषण में कौन सा कारक मुख्य है? बताएं, जलीय प्रदूषण में कौन सा कारक मुख्य है? धुआं, साबुन, औद्योगिक अपशिष्ट, अमोनिया। बताएं कौन सा जलीय प्रदूषण में कौन सा कारक मुख्य है? पहली बार कौन कौन देख रहा है? भूमिका पूजा, वाह यार, भूमिका पूजा क्या कह रही है? सब लाइक करो, वाह यार, भूमिका पूजा का बहुत बहुत धन्यवाद है। जलीय प्रदूषण में कौन सा कारक मुख्य है? और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें, ठीक है। औद्योगिक अपशिष्ट बिल्कुल सही, अच्छा नहीं दिख रहा, थोड़ी सी क्वालिटी बढ़ा लो। औद्योगिक अपशिष्ट ऑप्शन नंबर सी, सी बिल्कुल सही जवाब है आपका। ये लीजिए अगला क्वेश्चन है, इको आर आई किसका उदाहरण है? बताएं, इको आर आई किसका उदाहरण है? इको आर आई किसका उदाहरण है? बताएं। चार ऑप्शन है आपके सामने। वाह यार, भूमिका पूजा, इको आर आई किसका उदाहरण है? क्वेश्चन नहीं दिख रहे हैं सर, साइंस की क्लास पहली बार देख रहे हैं। मनीषा लिहारे, वाह यार मनीषा लिहारे बहुत बहुत धन्यवाद है। बताएं इको आर आई किसका उदाहरण है?
बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए। ए हमारा सही जवाब हो जाएगा, ए। ठीक है, जो पहली बार देख रहे हैं अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हैं। ठीक है, ये लो डेस्मोसोम्स हैं, क्या हैं भाई डेस्मोसोम्स क्या हैं? कोशिकाओं के बीच संयोजी काय, वसा संग्राहक कोशिकाएं, वर्णन पिंड या इनमें से कोई नहीं। कोशिकांगों के बीच संयोजिकाएं क्या हैं? कोशिकाओं के बीच संयोजी, वसा संग्रह, वर्णक पिंड, इनमें से कोई नहीं। डेस्मोसोम्स क्या हैं? वाह यार, मेरा सही है, बिल्कुल सही जवाब है आप सभी प्यारे दोस्तों का। यह है एक कोशिकाओं के बीच संयोजीकरण, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ए हमारा सही जवाब। वाह यार सर, आपकी स्टडी स्टाइल बहुत अच्छी है, thank you thank you thank you. ये बताएं, अगला क्वेश्चन आपके सामने आठवां, कैल्सीटोनिन नियमन करता है, किसका नियमन करता है? कैल्सीटोनिन नियमन करता है, जल्दी से जल्दी बताएं। कैल्सीटोनिन नियमन करता है किसका? थैंक यू तारा धनकर, वाह यार। जो पहली बार देख रहा है, वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, और जो हमारे ग्रुप में ऐड नहीं है वो इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं nine seven five three seven four double nine eight six पर। ठीक है, कैल्सीटोनिन नियमन करता है किसका? जल्दी से जल्दी बताएं। ऑप्शन नंबर आएगा आपका D, C A plus plus level, C A plus plus स्तर का। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब है। वाह यार, ये लो अगला क्वेश्चन आपके सामने, नोवा कॉर्पस ल्यूटियम द्वारा स्रावित हार्मोन्स कौन सा है? आपकी एग्जाम आ गई है इसलिए आपके लिए होगा तो कल दिन में भी ये क्लास चालू कर देंगे। ठीक है, एक और साइंस की, कॉर्पस ल्यूटियम किसके द्वारा स्रावित हार्मोन्स हैं बताएं। चार ऑप्शन है आपके सामने, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन करेंगे अपन यहाँ पर, है ना। जल्दी बताएं। एल एच, वाह यार बिल्कुल सही, कॉर्पस ल्यूटियम द्वारा स्रावित हार्मोन्स हैं, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही जवाब हो जाएगा। किस किस ने लाइक नहीं किया है, लाइक कर देना, अच्छा लग रहा हो तो, और दोस्तों में शेयर कर देना। ठीक है, और सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये लो दसवां क्वेश्चन आपके सामने, अर्धसूत्री विभाजन के समय समजात गुणसूत्रों के युग्मित क्रोमेटिडों के बीच आनुवंशिक पदार्थ का विनिमय क्या कहलाता है? आपकी टीचिंग स्टाइल बहुत अच्छी है रितिका खरे, वाह यार, आपका बहुत बहुत धन्यवाद है। कर दिया सर जी, ओके कोई बात नहीं। बताएं, अर्धसूत्री विभाजन के समय समजात गुणसूत्रों के युग्मित क्रोमोडियो के बीच आनु-, आनुवंशिक पदार्थ का विनिमय क्या कहलाता है? आ जाएगी, आ जाएगी। कल से मैं आपको 5000 क्वेश्चन करवाऊंगा। इसके कितने? 5000 क्वेश्चन की सीरीज चलेगी। अब ये पेपर खत्म होने दो। वाह यार, बिल्कुल सही जवाब है आपका D, crossing over, option number D बिल्कुल सही जवाब है आपका। ये लीजिए ग्यारहवा, पर्ल मोती बनाया जाता है, किससे बनाया जाता है मेरे दोस्त? पर्ल मोती बनाया जाता है माइटिल्स द्वारा, पिंक टांडा द्वारा, पेकेंड द्वारा, यूनियो द्वारा। किसके द्वारा बनाया जाता है पर्ल मोती? पर्ल मोती किसके द्वारा बनाया जाता है? जल्दी से जल्दी बताएं। पर्ल मोती बनाया जाता है पिंक टांडा द्वारा। किसके द्वारा? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है, पिंक टांडा द्वारा पर्ल मोती बनाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ये लो बारहवा, कैंसर ट्यूमर से प्राप्त कोशिकाएं क्या कहलाती हैं? कैंसर ट्यूमर से प्राप्त कोशिकाएं क्या कहलाती हैं? आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद है। बताएं इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? कैंसर ट्यूमर से प्राप्त कोशिकाएं क्या कहलाती हैं? मेलोमा, हाँ क्या मेलोमा, मेलोमा कैंसर ट्यूमर से प्राप्त कोशिकाएं कहलाती हैं मेलोमा। मेरा तो गलत हो गया, कोई बात नहीं। भूमिका 5000 क्वेश्चन का पीडीएफ ग्रुप में मिल सकता है क्या? नहीं, अभी तो चालू करेंगे ना अपन, अभी तो चालू करेंगे, old paper हो जाए उसके बाद। एडम्स एप्पल निरूपित करता है, क्या निरूपित करता है? एडम्स एप्पल निरूपित करता है। चार ऑप्शन है आपके सामने, क्या निरूपित करता है भाई एडम्स एप्पल? थोड़ा सा 100 करो यार, इसको दोस्तों में शेयर करो, ये लिंक 100 प्लस होना चाहिए आज, ठीक है। एडम्स एप्पल निरूपित करता है, जल्दी से जल्दी बताएं। बिल्कुल सही, कंड, कंठ की थायराइड उपस्थिति को, ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों में इतना शेयर करो कि 100 प्लस हो जाए आज, ठीक है।
ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है आपका। कोई बात नहीं, नहीं पता है तो। ये क्या क्वेश्चन पूछ लिया सर कि एक वयस्क मनुष्य के दंत सूत्र को प्रस्तुत किया जा सकता है भाई। अब ये क्वेश्चन आ गया आपके सामने कि एक वयस्क मनुष्य के दंत सूत्र को कैसे प्रस्तुत किया जा सकता है। तो ये तो लगा लेना एक सही दो बटा दो, एक सही दो बटा दो सी, एक बटा वन पी एम, टू बटा टू एम, तीन बटा तीन into two. Option number A. Sir ji समझ, ये तो मुझे भी समझ नहीं आया भाई। लाइसोसोम का मुख्य कार्य क्या है? इसको दोस्तों में शेयर नहीं कर रहे हो यार आज। लाइसोसोम का मुख्य कार्य क्या है भाई? इस स्टेटस नहीं रख रहे हो क्या? फिर नाम लेंगे एक एक का, बताएं लाइसोसोम क्या है? वाह यार, इनको आ गया हरभजन, बहुत बहुत धन्यवाद है। पाचन, ये एक पाचन क्रिया है। ऑप्शन नंबर ए। सर कितनी बजे रहती हैं? ये नौ से दस इंग्लिश की रहती है, दस से ग्यारह आपकी साइंस की रहती हैं। आप अगर हंड्रेड प्लस करोगे तो आपको कल से पाँच हज़ार क्वेश्चन मिल जाएंगे। रोज करेंगे अपन दो सौ क्वेश्चन रोज एग्जाम तक, ठीक है। समझाएंगे नहीं भाई, समझाएंगे नहीं यार। ह्यूमुलिन क्या है? ह्यूमुलिन क्या है? काइटिन का रूप है क्या? यहाँ पर अपन खाली क्वेश्चन आंसर करेंगे। देखो ह्यूमुलिन क्या है? काइटिन का एक रूप है, पाचन प्राकीर्ण है, मानव इंसुलिन है, प्रतिजैविक है। बताएं। Thank you sir, okay. बताएं ह्यूमुलिन क्या है? थोड़ा हंड्रेड प्लस करोगे इसको सब जहां तक उसके बाद करेंगे अपन। मानव इंसुलिन है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट जवाब है आप सभी का। सत्रहवां क्वेश्चन, ये लो, जातियां एक निकेतन में एक साथ नहीं रह सकती, यह नियम किस सिद्धांत क्या कहलाता है? दो जातियां, क्या कह रहा है? दो जातियां एक निकेतन में एक साथ नहीं रह सकती हैं, यह नियम या सिद्धांत क्या कहलाता है? ग्रुप में ऐड हो जाओ, सब नोटिफिकेशन आ जाएगी सबको। हाँ सर, क्लास दो टाइम क्लास कर दीजिए। ओके, दिन में कर देंगे, एक दिन में रहेगी क्लास और एक रहेगी आपकी रात की, ठीक है। इस कौन कौन ग्रुप में ऐड नहीं है, हंड्रेड प्लस तो आपको कराना ही आज। जातियां एक निकेतन में एक साथ नहीं रह सकती, यह कौन सा सिद्धांत है? यह आपका है गोज का सिद्धांत, ऑप्शन नंबर सी।
कि दो जातियां एक निकेतन में एक साथ नहीं रह सकती, ये है आपका गोज का सिद्धांत। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट जवाब है। अठारहवां क्वेश्चन बताएं, पृथ्वी का आर्द्र वायुमंडल किस प्रकार के गैसों का मिश्रण था? पृथ्वी का आर्द्र वायुमंडल किस प्रकार के गैसों का मिश्रण था भाई? C H four, N H four, जलवाष्प, इनमें से कोई नहीं। दिन में क्लास होती है, दिन में भी ले लेंगे। जो पहली बार क्लास देख रहा है चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, इस पे आपको और इस नंबर पर भी मैसेज कर देना, ठीक है। मैं इसकी पीडीएफ आपको शेयर कर दूंगा। बताएं, पृथ्वी का आर्द्र वायुमंडल किस प्रकार के गैसों का मिश्रण है? इनमें से कोई नहीं भाई, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर आपका डी, इनमें से कोई नहीं। उन्नीसवां, एक्सिट को एटलस से क्या न्यूरल चाय की उपस्थिति, सेंट्रम की अनुपस्थिति, ओड्रोट्राइन पर्वत की उपस्थिति या उपयुक्त सभी? यार थोड़ा सा एडजस्ट कर लो प्लीज। जो ग्रुप में ही है वो मैसेज कर देना। मैंने ना क्या ब्रॉडकास्ट ग्रुप बना रखा है। एक्सिन को एटलस से विभेदित करती हैं, बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, ओडोटाइंस पर्वत की उपस्थिति, option number C. Sir ji clear नहीं दिख रहा है, जो भी मैं क्लास नहीं ले पाऊंगी रात को अटेंड करके उसके सुबह वाले का पीडीएफ मिलेगी। हाँ मिल जाएगी पीडीएफ में, क्या है आपने यार शो नहीं करवा रहे हो मेरे यार। कौन सी कोशिकाएं न्यूरॉन्स से संबंधित हैं? एक बार ये बताओ कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है। कौन सी कोशिका न्यूरॉन्स से संबंधित हैं? शान कोशिकाएं, निशिल कणिकाएं, डेंड्राइट्स, एक्सान हिलाक। मतलब क्वेश्चन अच्छे नहीं लग रहे यार, नहीं तो आप दोस्तों में शेयर करके हंड्रेड प्लस तो करवा ही देते। अच्छा नहीं लग रहा यार। स्वान कोशिकाएं, ऑप्शन नंबर ए। अच्छा लग रहा है सर वीडियो, तो शेयर नहीं करा, क्या बात है। हंड्रेड प्लस भी नहीं कराओगे। रक्त की ऑक्सीजन की क्षमता को घटाने वाला प्रदूषक कौन सा है? रक्ष रक्त की ऑक्सीजन की क्षमता को घटाने वाला प्रदूषक C O, C O two, S O two या इनमें से कोई नहीं। रक्त की ऑक्सीजन की क्षमता को घटाने वाला प्रदूषक।
इनमें सी ओ सी ओ बिल्कुल सही जवाब है आप सभी प्यारे दोस्तों का। सर सभी फ्रेंड्स सो गए हैं। नहीं नहीं सोए, नहीं सोए, इतना भी ये मत करो, कोई भी नहीं सोया होगा। बाईसवां क्वेश्चन आपके सामने कि किसी समष्टि में अबाधित जनन की क्षमता को क्या कहते हैं? कर रहे हैं शेयर भी, वाह यार, थैंक यू आपका। सुहानी चौहान धन्यवाद आपको। अच्छा है सर, वाह यार, हरिओम जी। बताएं किसी समष्टि में अबाधित जनन की क्षमता को क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं जैव विभव। क्या कहते हैं? जैव विभव। ऑप्शन नंबर आपका आ जाएगा B, B B B. Like भी नहीं करा है, अनलाइक भी कर दिए हैं, और सब्सक्राइब करा है कि नहीं करा है चैनल को? जहां लाल दिख रहा है उसका लाल मत दिखने देना। मानव प्लेसेंटा है, क्या है? होगा तो बायोलॉजी या कहीं के भी पाँच पाँच हजार क्वेश्चन की पीडीएफ सीरीज लेकर आ जाएंगे अपन, है ना, पंद्रह दिन में खाली। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। बताएं मानव प्लेसेंटा क्या है? ऑप्शन नंबर क्या मालूम, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है, ए ए। ट्वेंटी फोर, कभी कभी झील में वाटर ब्लूम का पाया जाना क्या प्रदर्शित करता है? हम डेली लाइक करते हैं चैनल को। पूजा यादव, वाह यार। सुनेमा शर्मा अनलाइक क्यों करते हो रे? भूमिका, भूमिका पूजा का बहुत बहुत धन्यवाद है। कभी कभी झील में वाटर ब्लूम्स का पाया जाना क्या प्रभावित करता है? कभी कभी झील में वाटर ब्लूम का पाया जाना वाला क्या प्रभावित करता है? ऑक्सीजन की कमी। क्या प्रभावित करता है? ऑक्सीजन की कमी। बिल्कुल सही जवाब है सी। मानव भ्रूण सुरक्षित रहता है। जो बाद में देखता है, अगर अच्छा लगता है तो कमेंट भी करा करे रिकॉर्डेड। मानव भ्रूण सुरक्षित रहता है एम्ब्रियोटिका गुहा से, पेरिटोनियन गुहा से, एलेंटान से या प्लूरल गुहा से? बताएं। मानव भ्रूण सुरक्षित रहता है एम्ब्रियोटिका गुहा से, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है ए हमारा। 26, लीनियस का पादप वर्गीकरण क्या है? लीनियस का पादप वर्गीकरण क्या है? प्राकृतिक, वंशावली, कृत्रिम या इनमें से कोई नहीं? लीनियस का पादप वर्गीकरण है, बताएं। कृत्रिम, बिल्कुल सही, कृत्रिम, ऑप्शन नंबर सी।
अगला बताना है, ये लो सत्ताईसवा, पेलाग्रा रोग किस विटामिन की कमी से होता है? पेलाग्रा रोग किस विटामिन की कमी से होता है? वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों को तो लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके घंटी बजा देना, तो जब भी होगा पाँच हज़ार क्वेश्चन की सीरीज लेकर आ जाएंगे आपकी। और जो ग्रुप में ऐड नहीं है इस नंबर पर मैसेज करना, ग्रुप हमने ब्रॉडकास्ट में ऐड किया हुआ है तो आपके पास ग्रुप नहीं जाएगा, मेरे पर्सनल नंबर से आपके पास मैसेज चला जाएगा, ठीक है, इस नंबर पर। पेलाग्रा रोग किस विटामिन की न्यूनता से होता है? नाइसिन। किस होता है? नाइसिन, निकोटिक अम्ल, ऑप्शन नंबर सी। वाह यार, सी बिल्कुल सही जवाब है। ये लीजिए अगला ट्वेंटी एट, डीएनए संश्लेषण को क्या कहते हो आप? डीएनए संश्लेषण को क्या कहते हो? रूपांतरण, अनुलेखन, परिक्रमण, स्वप्रतिकरण। बताएं डीएनए संश्लेषण को क्या कहते हो? वाह यार, बिल्कुल सही जवाब है, स्वप्रति डीएनए स्वप्रतिकरण, बिल्कुल सही। डी डीएनए संश्लेषण को कहते हैं हम, एक मिनट हो, स्व, ऑप्शन नंबर ये करेक्ट आंसर है आपका। ये लीजिए अगला बताना है ट्वेंटी नाइन, स्वप्रतिरक्षित रोग हैं एड्स, अस्थमा, हीमोफीलिया, माइस्थेनिया। बताएं स्वप्रतिरक्षित रोग हैं ट्वेंटी नाइन। वाह यार, ओ गलत टाइप हो गया, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। स्वप्रतिरक्षित रोग क्या है? थेनिया, बिल्कुल सही जवाब है आपका। डी, डी बिल्कुल सही जवाब है। सुपोषण निम्न में देखा जा सकता है, किसमें देखा जा सकता है? सुपोषण निम्न में देखा जा सकता है। तीसरा क्वेश्चन, लवणीय मृदा में, झील में, मरुस्थल में या कृषि क्षेत्रों में सुपोषण निम्न में से देखा जा सकता है। जल्दी से जल्दी बताएं, जल्दी बताएं, मैं आपसे और क्वेश्चन भी पूछने वाला हूं अभी। आया क्या किसी का? वाह यार, किसमें देखा जाता है? लव, बिल्कुल सही जवाब आ रहे हैं आज, क्या बात है।
मैं एक क्वेश्चन सो जूलॉजी, हाँ यार आया किसी का? वाह यार बिल्कुल सही जवाब आ रहे हैं आपके। झील में, झील में है ना। एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूं, इसका जवाब दे देना मेरे को, है ना, फिर आगे क्वेश्चन करेंगे अपन। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर सकते हैं, दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। और कौन-कौन पहली बार देख रहा है। एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूं कि दही जमाने में निम्नलिखित में से किस सूक्ष्म जीव का प्रयोग किया जाता है? दही जमाने में, दही जमाने में किस सूक्ष्म जीव का प्रयोग किया जाता है? इस वीडियो के बाद ओके, कोई बात नहीं सर जी। हम जो पहली बार देख रहा है अच्छा लगता है तो एक बार वीडियो शेयर कर देना, लाइक कर देना। वाह यार, एस टी वेक्टर बिल्कुल सही। अच्छा और पढ़ना है क्या? और पढ़ लेते हैं, तीस क्वेश्चन और कर लेते हैं। ये लो हंड्रेड पार करा दो यार। लो तीस क्वेश्चन और करते हैं अपन, है और पढ़ना है ना, और पढ़ते हैं ना। ये लो आपके सामने एक और क्वेश्चन, जैसे ही हंड्रेड हुए अपन कल से पाँच हज़ार क्वेश्चन लेकर आ जाएंगे। ये लीजिए, जो पहली बार देख रहा है अच्छा लगे लाइक कर सकते हैं, ठीक है। कहाँ है आपके क्वेश्चन? ये लो, ये लीजिए आपके सामने है तीस क्वेश्चन और पढ़ेंगे अपन बॉटनी के। काई के पढ़ेंगे? बॉटनी के। जीवाणुओं के किस समूह को रश्मि कवक कहा जाता है भाई? जो पहली बार देख रहा है लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर ले, इसकी पीडीएफ मैं आपको दे दूंगा। बॉटनी के क्वेश्चन करेंगे, कल भी करे थे अपन ने साठ क्वेश्चन। जीवाणुओं के किस समूह को रश्मि कवक कहा जाता है? सी, वाह यार, ए बी सी, क्या बात कर रहे हो? जल्दी से जल्दी आंसर आना चाहिए। मैं इतनी देर में मेरे भी निकाल लेता हूँ यहाँ पर पीडीएफ, ठीक है, मैं भी तो देखूं। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद है जो आप देख रहे हो live. Option number C actinomycetes, जीवाणुओं के किस समूह को रश्मि कवक कहा जाता है? रश्मि।
ये लो। अगला क्वेश्चन, पादप कोशिकाएं भित्ति में पाया जाने वाला सेल्यूलोज होता है। लैक्टोबेसिकल वायर सी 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 बताएं, पादप कोशिकाओं की भित्ति में पाया जाने वाला सेल्यूलोज बना होता है, किसका बना होता है? ग्लूकोज का। बिल्कुल सही जवाब, फटाफट आंसर दो। अगला बताएं, निम्न में से मोनोकार्पिक पौधा कौन सा है? मोनोकार्पिक पौधा कौन सा है? अंगूर, केला, आम या अनार? बताएं कौन सा मोनोकार्पिक पौधा है, बताएं जल्दी से जल्दी। हमें ग्रुप में ऐड कर ले, भू-, भूमिका पूजा मैसेज कर देना मेरे को। मोनोकार्पिक पौधा है आपका केला, केला, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। ये लीजिए, लाइक नहीं है यार इतने। ग्लूकोज के एक अणु के संश्लेषण के लिए एटीपी के कितने अणुओं की आवश्यकता होती है? ग्लूकोज के एक अणु के संश्लेषण के लिए एटीपी के कितने अणुओं की आवश्यकता होती है? तो ऑप्शन नंबर आपका आ जाएगा सी थ्री चक्र में 18 एटीपी तथा सी ची चक्र में 30 एटीपी, ऑप्शन नंबर बी। ये बताओ, फर्म में जाइलम होता है, फर्म में जाइलम होता है एकजार्क, मिसार्क, एंडार्क, पालीआर्क। बताएं, फर्म में जाइलम होता है। मैसेज कर देना है ना सभी दोस्त, मैं ऐड कर लूँगा। मिसार्क में, फर्म में जाइलम होता है किसमें? मिसार्क में। जिसको आज क्लास की लिंक मिल गई है न्यू समझना वो सभी ग्रुप में ऐड हैं, ठीक है। और जिसको नहीं मिली है वो मैसेज कर देना। अगला बताना है जल्दी से जल्दी, वह वर्णक जो लाल एवं दूरस्थ लाल प्रकार अवशोषित करता है क्या कहलाता है? सर मेरा नेट खत्म हो गया है। मालती, कोई बात नहीं मालती जी। वह वर्णक जो लाल एवं दूरस्थ लाल प्रकाश अवशोषित करता है क्या कहलाता है? बाद में देख लेना, ठीक है। प्रियंका एग्जाम की पूरी तैयारी हो गई है। परशुराम साहू, वाह यार, जल्दी से जल्दी शेयर करें यार इसको। फाइट्रोक्रोम क्या कहलाता है? फाइट्रोक्रोम कहलाता है, ऑप्शन नंबर ए। ये लीजिए अगला, ऐसी अवस्था जिसमें किलोमेट और एथर अपनी पूरी लंबाई तक जुड़े होते हैं। मैं देखूं कितने लाइक हुए आज, लाइक तो बहत्तर लाइक हुए हैं खाली, और चैनल सब्सक्राइब भी नहीं कर रहे हो यार, अच्छा नहीं लग रहा मेरे को, लग रहा है ऐसा क्वेश्चन। इसका सही जवाब वाह यार, ऑप्शन नंबर आपका क्या आ जाएगा, जल्दी से जल्दी बताएं। ए क्या हो जाएगा? ए हमारा सही जवाब हो जाएगा। विषम वर्त विषमवर्तिकात्व हिट्रोस्टाइल्स किसके द्वारा प्रदर्शित होता है? विषमवर्तिकात्व हिट्रोस्टाइल किसके द्वारा प्रदर्शित होता है? ऐसा तो नहीं यार, थोड़ा सा क्वालिटी बढ़ा लो यार, दिख जाएगा। प्रिमुला के द्वारा, कौन के? परमिला के द्वारा। Option number A. Sir please कल से मालती, ओके। नोवा क्वेश्चन बताएं। सोमेट्रोट्रॉपिक हार्मोन्स तथा थायरोट्रॉपिन हार्मोन स्रावित करता है। जिसको सुबह पढ़ना है एक बजे बाद, वो मैसेज भी कर देना कि सर दिन में भी एक क्लास रख लो और रात में भी एक रख लो, ठीक है। बताएं, सोमेट्रोट्रॉपिक हार्मोन्स तथा थायरोट्रॉपिक्स हार्मोन स्रावित करता है। ऑप्शन नंबर गाल्गी बॉडी के द्वारा नियंत्रित। Good night sir, good night, okay. और दसवां क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी प्रक्रिया लोह के अभाव से सीधी प्रभावित होती है? निम्न में से कौन सी प्रक्रिया लोह के अभाव से सीधी प्रभावित होती है, बताएं। सर मैंने लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर दिया, माही वाह यार। निम्न में से कौन सी प्रक्रिया ऑक्सीडेटिव, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब है। डी किस किस के आया था देखें, पपीता, एमडी, अंजलि, कीर्ति, सचिन, एम के, भूमिका, किरण, पूजा, आरती, पायल, भूमिका, रामपाल, पूनम, तारा, लता, वायर। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद है। ग्यारहवां क्वेश्चन, ब्रायोफाइटा के मादा गेमीटेंजिया कवक के मादा गेमीटेंजिया से भिन्न है, किस लक्षण से भिन्न है भाई ये? मुझे भी पढ़ना है, ओके। हाँ दो भूमिकाएं, भूम जो भूमिकाएं वो मैसेज कर देना मुझे, है ना। एक एमपी टेट वाले भी भूमिका है। ब्रायोफाइटा बंध्य कोशिकाएं युक्त, ऑप्शन नंबर सी, सी बिल्कुल सही जवाब है आपका, सी। एक तो ये क्वेश्चन ही क्या है। बारहवां, माइटोकॉन्ड्रिया में इलेक्ट्रॉन अभिगमन तंत्र स्थित है भाई। माइटोकॉन्ड्रिया में इलेक्ट्रॉन अभिगम तंत्र स्थित है।
आखिरी क्वेश्चन है आज का, आंतरिक झिल्ली स्थान, बिल्कुल सही। ये मैंने आज आपको पंद्रह पचास क्वेश्चन करवा दिए हैं, ठीक है। वीडियो आपको कैसा लगा लाइक कर देना, कमेंट कर देना, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर देना, और जो ग्रुप में ऐड नहीं है और जिसको पीडीएफ चाहिए वो इस नंबर पर मैसेज कर देना, ठीक है। जो बाद में देखता है वो भी कमेंट ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं कल सुबह। जो सुबह सात बजे हिंदी की क्लास पढ़ना चाहता है तो सात बजे देख सकता है, ठीक है। थैंक यू सर जी। भूमिका, वाह यार, very nice sir. Papita, okay sir, good night, good night. सुबह की पूजा यादव सुबह सात बजे क्लास है हिंदी की, ठीक है। और जो एमपी पुलिस की तैयारी करता है उसके अलग क्लास है। ओके, गुड नाइट आप सभी दोस्तों को। जाते जाते लाइक करें, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। Okay, good night.